So, Hey guys, Welcome back to Gadget Beats आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा वाल पेपर आप्लिकेशन जो आपको जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए इस वीडियो इस रिक्वेस्ट फर्मार सब्सक्राइबर सिद्धान्त बली थैंक्स वादी सजेशन डूड तो फर्स्ट आप ऑन दे लिस्ट इस वाली यह काफी यूनिक अप्लिकेशन है अगर आपको कोई भी वाल पेपर चाहिए आपके एंड्रोइड डिवाइस के लिए क इस अगर आप गृस्ट काणिब करेंगे अगर आपम फॉटोग्रफर वालपेपर लोट्ययमे ओनिम्ल सबस्क्राइब यहां पर आपको फोटोग्राफिज उलेटेड वाल पेपर जैने मेंगे आईकर आपको लिए यह अवाल पेपर लेंफ्हार ही कार्स से रिलेटेड pan- और अगर आप थोड़ा explore करोगे तो यहां पर आपको काफी quality wallpapers देखने मिल जाएंगे जैसे मैं आपको भी screen पर दिखा रहा हूँ यहां पर जो भी creators इनके wallpapers को upload करते हो काफी high quality और high resolution के होते हैं तो do check this application out यह आपके smartphone को complete नया look provide करने में काफी help करेगा बढ़ते हैं आज के मारे next application के तरफ that is amoled walls यह one of the finest amoled wallpapers provide करने वाल application है जो मुझे playstore पर देखने मिला हूँ और इसे मैं काफी time से मेरी device पर use करना हूँ क्यूंकि इसमें जो wallpapers हमें देखने मिलते हैं काफी high quality high resolution के wallpapers होते प्लस उनकी जो smoothness होती है जो darkness के वज़े से amoled wallpapers amoled screen पर काफी निखर के आते हो काफी ला जवाब होते हैं यहां पर हमें cover up होने चाहिए तो do check this application और एक काफी amazing wallpaper application है तो बढ़ते हैं आज के हमारे next wallpaper application के तरफ that is forest settings यह एक live wallpaper application है जिसे time perspective के हिसाब से work करता है तो अगर आपने इस application को रात में कर सकते हैं so do check this application out so बढ़ते हैं आज के हमारे next wallpaper application के तरफ that is minimal wallpapers इस application का UI काफी unique और काफी interesting लगा मुझे क्योंकि इस application में आपको wall of the day plus latest wallpapers देखने मिलते हैं but जोनके featured wallpapers की category होती है वो भी next level है यहां पर आप swipe कर करके आप देख सकते हैं आपको कौन से wallpaper में ज्यादा interest है तो आप उसे choose करके आप उसे select करके आप अपने हिसाब से wallpapers को find out और explore कर सकते हैं जैसे कि मुझे आपर Dragon Ball जी का यह wallpaper काफी अच्छा लगा तो इस application में आपको काफे सारे section देखने मिल जाते हैं जहां पर आप categories को explore कर सकते हैं यहां पर आपको black blur, cars, anime and some of the game inspired wallpapers भी आपर आपको देखने मिल जाते हैं तो अगर आपको यह सारे topics में interest है तो do check this wallpaper application out यह काफी amazing वर्थ ट्राइंग application है बढ़ते हैं आज के हमारे लास्ट वालपेपर आप्लिकेशन लगे मुझे प्लेस्टोर पर लेकिन इस पर हमें जो वालपेपर इस देखने मिलते हो फ्रीक्वेटली अपडेट होते हुए रहते हैं जितना मुझे और कोई वालपेपर application में अपडेट इतिफास नहीं देखने मिलते हैं इस application में आपको सारे ही topics cover किये जाते हैं for regarding games, superheroes, abstract look, modern abstract and etc. यहाँ पर आपको variety of wallpapers देखने मिल जाती है जिनकी resolution काफी high होती है यहाँ पर आपको 4K resolution में भी wallpapers देखने मिल जाते हैं इनके collections की बात करते हैं यह कि anime, wallpapers, superhero wallpapers यहाँ तक कि आपको PC games wallpaper को भी cover up करते हो यहाँ पर आपको wallpapers देखने मिल जाते हैं यहाँ पर इनका pro version भी है लेकिन free version में आपको ज्यादातर सारी चीज़े देखने मिल जाती है यहाँ पर इनके पास में काफे सारे sections है जिससे आप explore कर सकते हो, categories भी find out कर सक अगर आप मेरी बात मानों तो do check this application out, so that's it for this video guys, उमेद करता हो वीडियो आप लोगो पसंद आए और पसंद आए तो जरू से like करना, चैनल पर नहीं हो तो subscribe करना, and do comment in this video कि आपको next video कॉंसे topic पे चाहिए, I'll shortly read and try to cover those topics out, till then take care